ChatGPT को आप अपने निजी इंस्ट्रक्टर यानी Personal Tutor की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे दो एग्जाम्पल से समझते हैं। लेट्स से आप नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन या एनटीएसई की तैयारी करना चाहते हैं। आप ChatGPT से इस scholarship एग्ज़ाम की जानकारी हासिल कर सकते हैं। ChatGPT से आप ये जानकारी हिंदी या किसी अन्य भाषा में भी ले सकते हैं। आप जानकारी की समरी भी ले सकते हैं। फिर आप ChatGPT से प्रैक्टिस क्वेश्चंस जनरेट करा सकते हैं, वो भी आंसर्स के साथ। एक बार में ChatGPT लगभग 20 क्वेश्चंस जनरेट करेगा, पर आप बार-बार क्वेश्चंस जनरेट करा सकते हैं। यही नहीं, आप ChatGPT से स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशंस भी मांग सकते हैं। यहाँ थोड़ा ध्यान दीजिएगा क्योंकि कभी-कभी ChatGPT गलत आंसर भी दे सकता है। अगर आपको लगता है कि आंसर ठीक नहीं है तो आपको गूगल या अन्य तरीकों से आंसर को चेक कर लेना चाहिए। Make it stick the science of successful learning किताब बेटर लर्नर बनने के रिसर्च और एविडेंस बेस्ड तरीके समझाती है। कुछ भी नया सीखने की एक मूल बात है ये समझना कि सीखते वक्त हमारे दिमाग में दो प्रोसेस चलती हैं। पहली एनकोडिंग यानी इनपुट। जब हम कुछ नया पढ़ते हैं या सीखते हैं तो ये बात हमारे दिमाग में रिकॉर्ड हो रही होती है। दूसरी प्रोसेस है रिट्रीवल यानी आउटपुट की। जब हम एग्ज़ाम या किसी और परफॉर्मेंस के लिए अपनी लॉन्ग टर्म मेमोरी से पहले सीखी हुई बात याद करते हैं तो उसको रिट्रीवल कहते हैं। रिवीजन करते हुए अधिकतर स्टूडेंट्स बार-बार एनकोडिंग की प्रैक्टिस करते हैं, जैसे अपने नोट्स को दोबारा पढ़ना या किताब में जो पहले इंपॉर्टेंट पार्ट्स अंडरलाइन किए थे उन पर नज़र मारना। मेक इट स्टिक किताब समझाती है कि बार-बार एनकोडिंग की प्रैक्टिस रिवीजन का अच्छा तरीका नहीं है। फार बेटर होगा कि रिवीजन करते वक्त आप रिट्रीवल या आउटपुट की प्रैक्टिस करें, जैसे पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर करना या टेक्स्ट बुक के क्वेश्चंस को गहराई से सोचकर इनका ठीक आंसर लिखना। रिट्रीवल या आउटपुट की प्रैक्टिस जो पढ़ने का एक बेहतर तरीका है, इसमें आप ChatGPT की मदद ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आपका टॉपिक ऑफ स्टडी है, तो आप ChatGPT से पूछ सकते हैं कि इस टॉपिक पर पाँच क्रिटिकल थिंकिंग क्वेश्चंस बना दे। फिर आप इन क्वेश्चंस का आंसर गहराई से सोचिए। ज़रूरत हो तो अपनी टेक्स्ट बुक दोबारा पढ़िए, पर इस बार एक अच्छा आंसर देने की दृष्टि से।
जब आप अपने आंसर से संतुष्ट हों, तब आप यही सवाल ChatGPT से कर सकते हैं। फिर अपने आंसर को ChatGPT के आंसर से आप कंपेयर कर सकते हैं। ऐसा करने से आप रिट्रीवल या आउटपुट की प्रैक्टिस कर रहे होंगे, जो शोध दर्शाता है कि पढ़ने का बेहतर तरीका है। ये सब चीज़ें आप हिंदी में भी कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा कि ChatGPT हमेशा सही आंसर नहीं देता। ChatGPT जैसी जनरेटिव एआई टेक्नोलॉजी की ये मानी हुई प्रॉब्लम है। जब जनरेटिव एआई ठीक आंसर नहीं देता तो इसको हेल्यूसिनेशन कहते हैं। इसलिए अगर आपको लगे कि कोई आंसर गलत है तो ChatGPT को मानने के बजाय आंसर को अन्य तरीकों से चेक करना बेहतर होगा। मगर ओवरऑल ChatGPT जैसी जनरेटिव एआई टेक्नोलॉजी एक अच्छे पर्सनलाइज्ड ट्यूटर का काम कर सकती है। बेटर और सेल्फ डायरेक्टेड लर्नर बनने के लिए आप ChatGPT का उपयोग कर सकते हैं।